HARYANA के युवाओं को निजी उद्योग में पिचहत्तर फीसदी जो आरक्षण का प्रावधान किया गया है, उसके बाद जननायक जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में उत्साह है, वो आप देख सकते हैं किस तरीके से तमाम जो कार्यकर्ता हैं वो पहुंचकर धन्यवाद कर रहे हैं, आभार जता रहे हैं। मेरे साथ बातचीत करने के लिए इनसो के राष्ट्रीय अध्यक्ष दिग्विजय सिंह चौटाला हैं। दिग्विजय जी, लगातार जिस दिन से नोटिफिकेशन हुआ है आपके कार्यकर्ता आपसे मिल रहे हैं, उत्साह जता रहे हैं, किस तरीके से देखते हैं आप इस फैसले को?
ये बहुत बड़ा फैसला है, निर्णायक फैसला है, ऐतिहासिक फैसला है HARYANA के युवाओं के लिए, उनके घर परिवारों के लिए। कहीं ना कहीं सबके जीवन में खुशी लाने का एक ऐसा अवसर आया है। और मैं HARYANA सरकार को, दुष्यंत जी को, मनोहर लाल जी को, सभी लोगों को, प्रत्येक विधायक को जिसने इसका साथ दिया और महामहिम को जिन्होंने इस पे मोहर लगाई, ये HARYANA के लाखों करोड़ों युवाओं के भविष्य पे मोहर लग गई, रोजगार पर मोहर लग गई।
दिग्विजय जी, HARYANA का विपक्ष तो इसके ऊपर निशाना साध रहा है और साथ ही साथ केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भी हैरानी जता दी, तो ये क्या असमंजस है?
कई बार आपने भी सुनी होगी कहावत कि ना तो हाँ भर सकते ना ना कर सकते। भूपेंद्र हुड्डा तो उस मझधार में फंस गए कि इसका विरोध करें तो फिर सवाल HARYANA का युवा पूछेगा कि तुम हमारे रिजर्वेशन के खिलाफ हो। अगर हाँ भर दी तो दुष्यंत की बल्ले बल्ले होगी, तो होनी है तो वो तो हो ही गई। तो भूपेंद्र हुड्डा जाए तो जाए कहाँ? तो ये उनके पेट का दर्द आपको और मुझे समझना चाहिए। वो बुजुर्ग नेता हैं, हम उनका आदर करते हैं, मगर उनकी इस बुजुर्ग में, इस, इस उम्र में उनकी जो परेशानी है वो मैं समझता हूँ।
तो निर्मला सीतारमण की हैरानी के लिए क्या कहेंगे सर?
नहीं, उनकी हैरानी नहीं है, उनको जो शायद इस पूरे लॉ के बारे में पता जब चलेगा तो वो खुद इस बात से सहमत होंगी। तैंतीस परसेंट बेरोजगारी, HARYANA नंबर वन है बेरोजगारी की दर में, उसको, उस चैलेंज को डिफीट कैसे करें? और कोई जरिया नहीं है। ये एक जरिया है कि प्राइवेट कंपनियों में हम उनको रिजर्वेशन दें।
सर, आपके कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर सवाल उठ रहे हैं कि आप उसको लेकर गंभीर नहीं है, आपके विपक्ष जो विपक्षी जी,
मुझे ये बताओ मेरे भाई, हमने 50% reservation for women in panchayat हमने कहा था, हरी चुनरी चौपाल में पूरा कर दिया। दूसरा हमने कहा था 75% रिजर्वेशन हमने पूरा कर दिया। आपने पेंशन की चर्चा भी सुन ली होगी। पांच बड़े मुद्दे हैं, ये पांच पूरे हो जाएं तो पांचवें साल में दुष्यंत जब वोट मांगने जाएंगे, मनोहर लाल जी जब वोट मांगने जाएंगे तो कोई रोकने वाला नहीं हो।
तो ये पांचवें पांच बड़े मुद्दों में इक्यावन सौ रुपये पेंशन की आप बात करें, उसमें कब तक रास्ता साफ होता दिख रहा है सर?
देखिए, अब मैं, अगर हमारी अकेले की सरकार होती रोला ही नहीं था, मगर क्योंकि गठबंधन की सरकार है, समन्वय की सरकार है और इसमें समन्वय में फैसले होंगे।
सर, इसके अलावा जो अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए हैं कांग्रेस, मंजूर कर लिया गया है, दस तारीख को चर्चा उसके ऊपर होनी है, कैसे क्या देखते हैं सर इस पर?
नहीं, अविश्वास प्रस्ताव कांग्रेस खुद के लोगों में विश्वास खो चुकी है। अविश्वास प्रस्ताव के मेमोरेंडम पर चार पांच एमएलए के साइन मिसिंग है, जो कि जब वोटिंग में तब्दील होगा तो मुझे लगता है बहुत सारे लोग और लोग पीछे छुड़वा लेंगे अपना।
अंतिम सवाल है, दो उपचुनाव HARYANA में संभावित है, ऐलनाबाद का इस्तीफा मंजूर है लेकिन हाईकोर्ट से अगर राहत नहीं मिलती है प्रदीप चौधरी को तो कालका का भी उपचुनाव होना है। ऐलनाबाद में आपकी पार्टी दावा करेगी या दोनों जगह दावा करेगी?
ऐसा है जी, ऐलनाबाद सीट चौधरी देवीलाल जी की गृह क्षेत्र की सीट है, ये पार्टी तो उन्हीं के उस पर बनी है, तो क्यों नहीं हम दावा क्यों नहीं करेंगे? दावा भी करेंगे, गठबंधन में लड़ेंगे, उस सीट को जीतेंगे, क्या दिक्कत है? Thank you.
करने के लिए तो ये हमारे साथ दिग्विजय सिंह चौटाला थे, जिन्होंने कहा है कि जो ऐलनाबाद सीट है उपचुनाव में वो चौधरी देवीलाल की सीट है और वहां पर जननायक जनता पार्टी न केवल दावा करेगी बल्कि जीतेगी। साथ ही तमाम मुद्दों के ऊपर दिग्विजय सिंह ने बेबाकी के साथ जनता टीवी से खास बातचीत की है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह, जनता टीवी, चंडीगढ़।